वेलकम दोस्तो आज की वीडियो से हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं एपई बनाना तो मोंगो डियू आपने मेरे देखी है तो उसमें ने मोंगो डियू का कनेक्शन कर रखा है और एक अमने डेटा भी निकाल के देखा था यह वाला कि इसको कैसे फाइंड करते हैं तो आज ह को मैं copy paste कर लिता हूँ इसके लिए एक हम अलग राउट पॉल कर रहेंगे राउट का नाम रख देते हैं राउट एक हम लोगा यह राउट बना लिया इसमें हम यह कोड अठा देते हैं केबल एड़ वाला कोड रखते हैं ठीक है कि यह एड़ हो गया बाकी सारा में अठा देता हूं कि यह मल्टर इमेज की जड़ूत नहीं है यहां पर हम कंट्रोल कॉल करेंगे अपना एंप्लोईस का यहां पर मैं कंट्रोल बना लेता हूं इसको कॉपी किया मैंने कि पेस्ट कर दिया इसका नाम रख दिया मैंने अब यहां से मैं करता हूं सारी चीज़े अठा जिता हूं अब यहां से बना दो मैं एड एंप्लोई यहां परमा में लेकर रिक्वेस्ट पर एक परमेटर में लेकर रिक्सपॉंस यहां से जो मिलेगा हम उसको वापिस कर देंगे रिस्पॉंस डॉट सेंड हम करते हैं इसमें पास करते हैं स्टेटस उसका 200 और जेसन हम यहां पर मैसे लिए देते हैं एड अब इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं मॉडिल डॉट एक्सपोर्ट अब मैं जाता हूं अपने राउट के अंदर इसको कॉल करवाता हूं और यहां पर हम कंट्रोल का नाम लेते एंपी सीटी एल कंट्रोल यह ठीक हैं अब चेक करता हूं मेरा यह कॉल हो रहा है नहीं वरा मैं यहां पर गया यहां पर इसको भी मैं इंक्लूड कर लेता हूं यहां पर जैसे हमने इवल राउट इंक्लूड कर रहता हूं तो सेम यह कॉल होना चाहिए मेरा जब भी मैं एंप्लोई लिखूं एंप्लोई लिखता हूं और इस राउट को मैं यहां पर इंक्लूड रवा लेता हूं रिक्वाइर राउटर रूट एंप ठीक है ठीक है अब मैं जैसी इसको एट करता हूं तो यह कहा रहा है कि गया टेम्पलो अच्छा वह पोस्ट का बनाया था हमने तो पोस्ट कर दिया मैंने इसको एंटर कर आवेने एड़ मतलब मेरा कोड यहां तक आ गया है है टेक है अब इसमें थोड़ा सा कोड को और संब्लिफाइए कर दीए न जो यह कूद लिखा हुए हमारा सकूर के अंदर बना के रख लेते हैं यहीं पर कन्फि aliment है इसको कॉपी करा मैंने सी अंदर पेश्ट कर दिया यह हमारा तह माइस के लिए इसको कर देता हूं बीधी पदेएस कर देता हूं इस यह डीक हो जा है और तो यह जो connection है यह सारा मैं निकालके यहां से paste कर दिता हूं इसको भी ने यहां पर मैंने paste कर दिया है और इसको यहां से हम export कर देते हैं सारी value को module .export यह यह export हो गया और यह आपरा मैं include कर लेते हैं इस वाली file को require config के अंदर यह वाली चीज़ ठीक है यह देको mongo db connected हमारा आ गया जो कि यहीं से आ रहा है अगर मैं इसो change करता हूं पर देको mongo db is connected आ गया ठीक है अब इसके बाद मैं क्या करना था यहां से मैंने अपना model लटा दिया था अपने controller करना जाता हूं यहां पर उस model को include करता हूं यहां पर लिदा हूं constant employee नाम को हुआ है रिक्वाइर करा मैंने है तो अब भी मैं काम करता हूं लिस्ट का भी बना कर लेता हूं इसमें वैल्यू आई है नहीं आई है लिस्ट विच्ट लाइं कम इसका रॉुड बनाना होगा मैं को यहां पर जाके इसको कड़ दूंझा हूं गेट यहां कर दिया लिस्ट इसको अटा जैता हूं इले हो लिस्ट एमपलोय लिस्ट एमपलोएं लिस्ट एमपलोय है अब यहां से जो एम्प्लोई है एम्प्लोई.find पहला पैरेमिटर था ब्लैंक कि कुछ भी आ जाए उसके बाद था फंक्सन सेगन पैरामिटर फंक्सन इसके अंदर एरर पहले पैरामिटर में आता है दूसरे में आता है कुछ भी डोकुमेंट जो मिल रहा है उसके बाद अगर कुछ डोकुमेंट आएगा तो हम यहीं से उसको रिटन करवा लेते हैं चेक करते हैं मैं आसिदेलम लिस्ट रिकोर्ड वमारे पास यह डॉक वाल पता दल जाएगे आया या Сबस्फ आए लुके से यह मैंना एंटर करा तो यह देखो लिश्ट वाले को लोगे रिकॉर्ड आगे oh yeah और conf works कार वाले इपने कर दिया है यहां जो करते उसके बाद हमने क्या रहा था ता से पहले फिर हमने राउट बनाये था यहां से पूसको कॉल कराया है कंट्रोलर को employee control रखो वह यहां पर घळा हमारा यहां पर यह पर हमने फंक्सें बना आया इसको ईटन करवा दिए बस और यहां पर मोडलीं यह इंक्लूर कर लिया हमने आप और model को find कर लिया यह था हमारा simple list वाला कि कैसे हमारे list है ठीक है थेकिन हम इसमें इपे बनाने वाले हैं अपनी add के लिए तो उसके लिए आपको क्या करना है यह वाली post की इप यह यहाँ पर हम body में पास कर देते है डेटास का हमें क्या गया parameter चाहिए इसमें नेम चाहिए इमेल डिपार्टमेंट mail id is on ठीक है तो यहाँ पर में लिए देन नेम हो गया हमारा test इमेल हो गया हमारा test at the gmail.com डेपार्टमेंट हो गया हमारा SEO लिख दिया हमने mail id हो की mail test at the mail.com इस डाल दिया हमने 12 फोन नम्मा डाल दिया हमने दो तीजाप आप नो तस ठीक है अब इसके अंदर मैं बताता हूँ आपको जैसी आप यहाँ पर जाओगे तो आपको हमने पहली माइस कि अगरा वीडियों देखी होगी आपने तो इसके अंदर बादी पार्सर के बारें बता रखा है तो बोड़ी पार्सर क्या काम करता है जाँ आपने नहीं देखी वाली वीडियों तो इदे अदर जाएगा एठीक है अब मैं यहाँ पर जाने क जे मैंने कर देपा यहां पर और डेटा मिला यह effective डेटा मिला वह किस वाज़े से मिला mainer देखो मैंने बॉड़ी पार्म लिया है उसके बा Stellen ili इसको मैंने इस वाले टाल दिए और dedi यह एक लाइन लेकिए है राउट डॉट यूज बोडी पार्स जेसर और जो यह डेटा है अगर मैं इसको यहां से अटा देता हूं सब्सक्रों मैं आटा जेता हूं तो आपका जो भी पूश्ट के अंदर डेटा है वह आपको यहां पर मिलेगा नहीं समझें किसलिए यूज करा है मैंने फिर सापको बता दिया कि जैसे हम यह करेंगे तो बोडी पार्स आपका क्या काम करता डेटा को लेने का काम करता है यह मिलीगा डेटा अब इसको हम सेव करवा देते हैं बस सीव करवाने के लिए सीव करवाने के लिए आप कर सकते हैं पर वैरिबल ले लिए मैंने एक डेटा ठीक है इसके अंदर हम हम लेते हैं new employee जो हमारा जो है यह क्लास इसके अंदर हम इन value को set करेंगे यहां पर object होगा यहां पर हमको क्या करना आइडी हम यहां पर एक काम करते हैं constant mongoose ले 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 लेते हैं मोंगूज यहां पर रिकार कर लेते हैं इसको मोंगूज ठीक है अब यहां पर हम लेखते हैं new mongoose.type.object id उसके बाद हमारे पास क्या करते हैं नेम था हमारे पास नेम के अंदर हमारे जो नेम आ रहा है वो इसके अंदर आ रहा आपका यह body.name मिल जाएगा आपको एक सेके नहरा रहा है मेरा ठीक है यहां मैं जैसी एट करता हूं इसको तो यह देखो यह name के अंदर email के अंदर यहां सब मिल जाएंगे तो वह value में एक बार फिल्ड कर लेता हूं है email email के अंदर मिल जाएगा में इसके बाद आपका डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट उसके बाद आपको अब्जेक्ट अकाउंट नाम का इसके अंदर हम सेट करते हैं mail id तो वह आपको मिल जाएगी mail id में उसके बाद आपका ऑए is वह भी Awwald buddy एसब मिल जाएगा उसके बाद आपका phone वह भी आपको ठों में मिल जाएगा अठीक है इसके बाद आपको करना तो यह डेटा आएगा इसको करना आपको डेटा डॉट सेव उसके बाद करना आपको देन अगर यह सेव हो जाता है तो रिजल देते हमें और यहां पर हम रिस्पॉंस को प्रिंट करवा सके हैं यहां से कि आपका मैंसी आजाए एडेड और रिकोर्ड आपको जो यहां से कुछ रिजल मिलता वो आप डिस्प्ले करवाद हो कि क्या से वह आपका अधरवाईज आपका मैंसी आजाएं एरर का इसमें कुछ error है तो भाई error डिश्पले करवा कर दे हमें है ठीक है इतना काम करना है यह सेव कर दिया है इसके अंदर हम जाएंगे इसको refresh करा हमने अब यह हमारे पास एक ही record है जैसे मैं यहाँ पर जाता हूं इसको मैं यह करता हूं यह ID को मैं ले लिता हूं इसमाल में लिए मैं यहां से मैंने send करा तो यह देखो यह test हमारा record से वोने के बाद यह वापस से उने return करा हमें हम यहाँ पर जाएंगे इसको refresh करेंगे तो यह देखो value save हो गया हमारी इसको मैं एक बार value save कर देता हूं यहाँ पर test को करता हूं मैं test is इसको send करा हमें तो यह देखो यह हो गया यहाँ पर गया हम इसको refresh करा हमने value हमारी आगी तो अमने इसमें क्या करा है वो तो सब आपको normal तरीका था जो मैंने starting में आपको बताए था ने यह सारी चीज़ है यह तो आपको पता होगी अगर जिनको पता है तो ठीक है इनको नहीं पता तो उनको बता दिया वाने बाकी हमने बैस इसमें basically यही कर रहा है कि जो हमारा model है उसके अंदर हमने value set कर रही है ID, name, email, department उसके बाद हमने कह रहा data.save कर दिया then result मिल गया उसको हमने वापस से display कर रहा दे जो हमारी value set होई है और अगर कुछ message आ देख लिए बाकी next video में आगे का देखते हैं. Thank you.